से आप सब स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने ही चैनल Study Buddy में। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Jamia Millia Islamia B.Ed Distance 2024-25 second session का जो पेपर है जो कि 3 अक्टूबर को हुआ था, उसके सोल्यूशन के बारे में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Teaching Aptitude, teaching learning, Teaching Aptitude के सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो इसमें ये पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इससे पहले आपका G K G S and reasoning का क्वेश्चन ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इजीली जाके देख सकते हो। पहला, who is the originator of heuristic method. तो who is the originator of heuristic method. तो देखिए इसमें जो ऑप्शन दिया हुआ है, तो ह्यूरिस्टिक मेथड जो होता है उसको हम डिस्कवरी मेथड भी बोलते हैं। जो आपका ह्यूरिस्टिक मेथड है उसको हम डिस्कवरी मेथड भी बोलते हैं, फिर बोल सकते हैं learning through discovery, learning through exploration. ठीक है, हम एक्सप्लोर करके सीखते हैं, डिस्कवरी करके सीखते हैं, उसी मेथड को हम क्या बोलते हैं, ह्यूरिस्टिक मेथड बोलते हैं। और इसको देने वाले आपको हैं फ्रोएबल। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा, सी इज द करेक्ट हो जाएगा। एक जर्मन, एक तरीके से बोल सकते हैं हम इनको जर्मन एजुकेटर, एक जर्मन एजुकेटर थे फ्रोएबल, इन्होंने दिया था और लर्निंग थ्रू डिस्कवरी। ठीक है, जिसको ह्यूरिस्टिक मेथड बोलते हैं और डिस्कवरी मेथड भी बोलते हैं। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की तरफ। सेकंड क्वेश्चन है कि Mohan is the 12 year old boy, he does not like to study, you as a teacher आपको क्या करना चाहिए। मतलब 12 साल का कोई बच्चा है, नाम उसका मोहन है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन मान लेते 12 साल का कोई बच्चा है, वो पढ़ना नहीं चाहता, वो पढ़ाई को लाइक नहीं करता, तो उस केस में आप क्या करोगे? गिव हिम ओरल वर्क, क्या आप उसे सिर्फ ओरल वर्क दे दोगे? Describe the benefit of study, क्या उसे स्टडी के बेनिफिट बताओगे, बेटा पढ़ लो, पढ़ लिख के ये बनोगे, ऐसे बनोगे, वैसे बनोगे, या फिर leave on his own in the class, आप उसको उसी हालत पर छोड़ दोगे। ठीक है, request him to study despite he is not interested, अब जिस चीज़ में वो इंटरेस्टेड नहीं है उसके लिए हम क्या उसे रिक्वेस्ट करेंगे? तो देखो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हम उसको डिस्क्राइब करेंगे, उसको बेनिफिट बताएंगे, स्टडी का बेनिफिट बताएंगे, बेटा पढ़ लो, पढ़ लोगे कामयाब हो जाओगे, इतने पैसे आएगा, इतना ही आएगा, हम उसको बताएंगे, हम उसे बेनिफिट बताएंगे। ठीक है, कि आपका समाज में आपका नाम होगा, आप पढ़ लिख जाओगे, कहीं I S P C S बन गए तो फिर समाज में क्या पूरे आपका स्टेट में आपका सम्मान होगा। तो हम उसे बेनिफिट बताएंगे, स्टडी के बेनिफिट बताएंगे, ना कि उसे रिक्वेस्ट करेंगे, ना ही उसको उसके हालत पर छोड़ देंगे, ना ही उसे ओरल वर्क देंगे। ठीक है, तो उसका B is the correct option हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, सॉरी 48। इसमें क्या, as a teacher in a PTA meeting, कोई पी, पीटर टीचर पेरेंट्स मीटिंग हो रहा है, you should, आपको क्या, you would, आपको क्या करना चाहिए उस केस में? अगर कोई पीटीएम चल रहा है या फिर पीटीए चल रहा है, कोई पीटीए मीटिंग चल रहा है, उस केस में आप क्या करोगे, क्या करना चाहिए आपको? Put the view of principal, आप प्रिंसिपल के व्यू को पुट करोगे, या disclose the defective policy of the school, या फिर आप उनके सामने मतलब या तो आप प्रिंसिपल के जो व्यूज़ है उसको आप बताओगे पेरेंट्स को कि भाई देखो हमारे प्रिंसिपल का ये व्यूज़ है, या फिर आप कहोगे देखो हमारे स्कूल में ये कमियां हैं, आप उसको डिस्क्लोज करोगे, या पार्टिसिपेट एक्टिवली, या फिर आप उस पीटीएम को अच्छे से पार्टिसिपेट करोगे, काफ़ी एक्टिव वे में पार्टिसिपेट करोगे, या फिर फेवर द पेरेंट्स, या फिर, या फिर पेरेंट्स के फेवर में आप, मतलब पेरेंट्स का फेवर करेंगे। तो इस केस में जो करेक्ट आंसर है वो आपको हो जाएगा पार्टिसिपेट, पार्टिसिपेट एक्टिवली। आप एक्टिवली उस पीटीओ को पार्टिसिपेट करोगे, पेरेंट्स की बातों को सुनोगे, अच्छे से सुनोगे पेरेंट्स के बात को, और फिर उनका जवाब दोगे कि देखिए ऐसा ऐसा आपका बच्चा करेगा तो और ग्रोथ कर सकता है, देखिए हम यहाँ से पूरा अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, आप भी थोड़ा सा सपोर्ट कर दो तो बच्चा ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, एक अच्छा बच्चा बन जाएगा, एक अच्छा पढ़ने लिखने वाला बन जाएगा। तो हम क्या करेंगे, एक, पार्टिसिपेट करेंगे एक्टिवली। इसका C is the correct option हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं फोर्टी नाइन की तरफ। इसमें कि according to Piaget during the first stage of development birth to two year, मतलब बच्चा पैदा हुआ उससे ले वहाँ से लेकर दो साल तक, अ चाइल्ड लर्न बेस। तो चाइल्ड के सीखने की सीखने की सबसे अच्छी प्रवृत्ति क्या होती है, कैसे बच्चा ज़्यादा सीखता है, by thinking and abstracting abstract fashion. क्या वो सोच के, अभी छोटा बच्चा तो कैसे सोचेगा समझेगा, तो ये तो ऑप्शन होगा नहीं कि सोच समझ के वो सीखेगा, नहीं ये ऑप्शन नहीं होगा। नेक्स्ट चलते हैं सेकंड पर कि by applying newly acquired knowledge of the language. अब उस बच्चा छोटा सा है, उसको कुछ पता ही नहीं, ए बी सी डी कुछ पता नहीं, क ख ग पता नहीं, तो कैसे न्यू लैंग्वेज सीखेगा, तो इसको भी काट दीजिए आप। बाय यूजिंग द सेंस, तो क्या करेगा, अपने सेंस का यूज करेगा, अपने सेंस का यूज करके न्यू न्यू थिंग को क्या करेगा, लर्न करेगा। तो इसका C is the correct option हो जाएगा, C is the correct option इसका हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की तरफ। Education of children with special need should be provided, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका uh, जो करेक्ट आंसर हो जाएगा along with the other normal children, इसका C is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन की तरफ। अब देखिए इसमें the direction of the development in the child from centre to periphery is called, periphery is called. तो ऐसा हमको बताना है, किसी बच्चे के केंद्र से उसके पूरे होल बॉडी पर जो विकास होता है उस उस दिशा को क्या कहते हैं, उस दिशा को क्या कहते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, प्रॉक्सिमोडिस्टल। प्रॉक्सिमोडिस्टल क्या होता है, प्रॉक्सिमोडिस्टल में बच्चा सबसे पहले अपने धड़ को कंट्रोल करता है, सबसे पहले अपने धड़ को कंट्रोल करता है, देन उसके बाद अपने हैंड को, अपने लेग को, अपने फिंगर को कंट्रोल करता है। सबसे पहले अपने धड़ को कंट्रोल करता है, देन मतलब ये क्या हो रहा है, सेंटर से सेंटर से किधर की तरफ जा रहा है, होल स्टिक की तरफ जा रहा है। तो इसका B is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू की तरफ। इसमें है कि Besides knowledge, experience and research, what else is required for teaching? तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, एप्टीट्यूड। अब एप्टीट्यूड की मीनिंग क्या होता है? एप्टीट्यूड मीन्स होता है एबिलिटी, एक, एक तरीके से नेचु-, नेचुरल एबिलिटी होता है, या फिर इसको टैलेंट भी बोल सकते हैं फॉर, uh, स्पेसिफिक टास्क। किसी स्पेसिफिक टास्क को सीखने का ये एबिलिटी है और ये एक तरीके से, uh, टैलेंट है, ठीक है, इसको हम एप्टीट्यूड बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 53 की तरफ। The most appropriate meaning of learning is. Learning का जो मेन आपको, अम, जिस मेन आप एक बोल सकते हैं ना, मेन कॉज है क्यों हम लर्निंग करते हैं। तो लर्निंग हम करते हैं अपने व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए, हम मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर के लिए हम लर्निंग करते हैं, ठीक है। मॉडिफिकेशन मतलब मेन इसका हो जाएगा, बाकी सभी ऑप्शन करेक्ट है। आपका ज्ञान में संचार लाने के लिए भी करते हैं, अ, अपने व्यक्तिगत, अ, समायोजन के लिए भी करते हैं और कौशल का अधिग्रहण के लिए भी करते हैं। लेकिन जो मेन इसका है कॉज, अगर इसको नंबरिंग दिया जाए तो सबसे पहले नंबर पर आएगा मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर। हम लर्निंग से क्या करते हैं, मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर करते हैं, तो B is the correct option हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 54 की तरफ। इसमें which of the following does not come under the cognitive domain. अब देखो जो कॉग्निटिव डोमेन आता है उसमें आपका फीलिंग आता है, इमोशन आता है और वैल्यू आता है, तो ये सब सारा कैरेक्ट, अ, कैरेक्टराइजिंग में आता है, तो C is the correct answer हो जाएगा, इसका C is the correct option हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 की तरफ। Constructivism as a theory of, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा D, emphasises the role of the learner and constructive in his own view of the world, इसका D is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 56 की तरफ। हम नेक्स्ट है homework is given to the student why. हम होमवर्क क्यों देते हैं बच्चों को, बच्चों को हम होमवर्क क्यों देते हैं? The student, uh, could study at home, बच्चा घर पर पढ़ सके क्या इसके लिए देते हैं? For the development, uh, development of the student, student के डेवलपमेंट के लिए देते हैं, या to know that how much the student understood the lesson, कि, uh, बच्चे ने कितना अन-, uh, ल-, मतलब लेसन को लर्न किया, जो चैप्टर पढ़ा है उसको ल-, लर्न किया, उसे याद किया क्या, उसके लिए देते हैं। For the development of writing skill, for the development क्या राइटिंग स्किल के लिए देते हैं। तो देखो इसमें जो option number B and C ये दोनों आपका करेक्ट है, बी एंड सी दोनों करेक्ट है। और द स्टूडेंट कुड स्टडी, घर पर पढ़ सके इसके लिए भी देते हैं, तो ये भी एक तरीके से सही है। और for the development of writing skill एक तरीके से ये भी बोल सकते हैं कि इसको थर्ड हम सबसे फोर्थ, अ, नंबर पर रखेंगे, कि सबसे फोर्थ नंबर पर इसे रखेंगे भाई हाँ एक तरीके से स्किल भी आप, अ, राइटिंग का कुछ पोर्शन दे दीजिए तो राइटिंग स्किल भी इसे डेवलप होगा, तो ये फोर्थ नंबर पर हो जाएगा। एंड then, अ, घर पर पढ़ सके 3 नंबर पर हो जाएगा। और जो हमने पढ़ाया उसके लिए वो अंडरस्टैंड क्या उसे वो समझ में आया कि नहीं आया उसके लिए भी देते हैं, तो टू, टू नंबर पर हो जाएगा। लेकिन जो मेन थिंग है, मेन थिंग है हम क्यों देते हैं होमवर्क, ताकि बच्चे का डेवलपमेंट हो सके, बच्चे का for the development of the student, इसका B is the correct answer हो जाएगा, B is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 57 की तरफ। इसमें कि in a classroom teachers adopt their pedagogy and vary assessment to cater to individual student. तो इसके लिए क्या होगा, इंडिविजुअल स्टूडेंट के लिए क्या होगा, प्रोग्रेसिव होना चाहिए। क्या होगा, प्रोग्रेसिव होना चाहिए।
जहाँ भी इंडिविजुअल स्टूडेंट की बात आए आपको प्रोग्रेसिव पर टिक कर देना है। टीचर प्रोग्रेसिव होगा तभी इंडिविजुअल स्टूडेंट को सक-, सिखा सकता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 58 की तरफ। नेक्स्ट है a teacher can be successful in his aim. एक टीचर सक्सेसफुल कब होता है, वो अपने एम में कब सक्सेसफुल होता है? जब by keeping his student in discipline. क्या अपने बच्चों को सिर्फ डिसिप्लिन में रख के, तो हम क्या कर सकते हैं, छड़ी दे दे टीचर को और बच्चा कुछ भी बोले उसे पटाख से मार दो तो ऑटोमेटिक डिसिप्लिन में हो जाएगा, ठीक है। तो क्या उस ऐसा करके, ए, ए, टीचर सक्सेसफुल होता है? नहीं। हालाँकि डिसिप्लिन होना अच्छी बात है, लेकिन ये आपका, अ, प्राइमरी थिंग नहीं होगा। By making his teaching impressive, तो उनका टीचिंग इम्प्रेसिव, अ, करने के लिए, by making his teaching impressive, तो इम्प्रेसिव बनाने के लिए उनका टीचिंग, अ, टीचर सक्सेसफुल हो जाएगा, ये भी नहीं, करेक्ट आंसर नहीं है इसका। बाय द पंक्चुअलिटी, डेली जा रहा है, बट टीचर डेली जा रहा है, पंक्चुअल है, तो क्या वैसे सक्सेसफुल टीचर कहलाएगा? नहीं। By, uh, taking care of interest of student, कि मतलब स्टूडेंट किस में इंटरेस्टेड है उसके हिसाब से पढ़ाए ताकि बच्चा कुछ सीखे, तो इसका D is the correct option हो जाएगा, D is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 59 की तरफ। इसमें main responsibility of school management lies on, तो जो स्कूल का मैनेजमेंट है वो किस पर मेन लाई करता है। देखिए अगर हम देखिए, अगर एकेडमिक की देखिए, अगर एक बाय एकेडमिक अगर हम बात करें तो प्रिंसिपल होता है, अगर ओवरऑल की बात करेंगे तो मैनेजर होता है, ठीक है। अगर हम एकेडमिक पर फोकस करें कि एकेडमिक टोटल की, अ, कब किस टीचर को असाइन करना है, कहाँ असाइन करना है, टाइम टेबल बनाना है, कितना वर्क कंप्लीट हो गया, कितना नहीं कंप्लीट हुआ, होमवर्क भेजना है, क्या करना है क्या नहीं, पेरेंट्स से बात करना है, ये ओवरऑल क्या करता है प्रिंसिपल। तो मेन इसका आंसर इसका प्रिंसिपल हो जाएगा। लेकिन अगर ओ हो, अगर ओवरऑल की बात करेगा, अगर होल की बात करेगा तो इसमें उस केस में मैनेजर हो जाएगा। लेकिन अभी फिलहाल जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया है उसका प्रिंसिपल जवाब होगा, A is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ। Which of the following is not a behaviouristic, तो इसमें जो देखिए वाटसन हो गया, uh, स्किनर हो गए या फिर पावलो हो गए, ये सभी बिहेवियरिस्टिक पर वर्क किए हैं। लेकिन बात करें अगर लेविन की बात करें तो जो लेविन का मेन वर्क था वो सोशल पर था, सोशल साइकोलॉजी पर था, सोशल साइकोलॉजी पर था, या आप एक तरीके से ये भी बोल सकते हैं कि फील्ड थ्योरी पर इन्होंने वर्क दिया था। तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 61 की तरफ। The most important quality of an effective teacher is, तो आपको बताना है जो इफेक्टिव टीचर होता है कौन, किस टीचर को हम इफेक्टिव टीचर बोलते हैं। Deep knowledge about the subject taught, तो जो पढ़ा रहा है उसके बारे में काफ़ी अच्छी नॉलेज है, बहुत अच्छा नॉलेज है उसके पास, क्या आप उसको आप इफेक्टिव टीचर बोलेंगे? या स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन वाला जो स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन कायम करता है उसे आप इफेक्टिव टीचर बोलेंगे? या फिर गुड रैपर्ट विथ स्टूडेंट, कि जो स्टूडेंट के साथ तालमेल मिला के पढ़ाता हो उसके साथ, मतलब स्टूडेंट और टीचर की गुड तालमेल मिलती हो, अच्छी तालमेल मिलती है उसे, या फिर गुड मोटिवेटर, या फिर अच्छे एक मोटिवेटर को। तो देखो इस केस में जो करेक्ट आंसर है, क्योंकि एक तरीके से देखेंगे तो सभी आपको आंसर करेक्ट लगेगा, लेकिन क्योंकि यहाँ पर पूछा है कि most important, most important quality बोला है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वालिटी क्या होता है कि टीचर स्टूडेंट एक दूसरे से इंटरेक्ट हो सके, टीचर जो पढ़ा रहा है स्टूडेंट उससे क्वेश्चन पूछ सके। ये नहीं कि टीचर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर, कर रहा है लेकिन बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है, या फिर टीचर आ रहा है सिर्फ मोटिवेट कर रहा है, सिर्फ मोटिवेट कर रहा है, बच्चों को कुछ पढ़ा नहीं रहा है, या फिर का बहुत स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन में रखा हुआ है, ठीक है। तो इस केस में C is the correct answer हो जाएगा, गुड रैपोर्ट विथ स्टूडेंट, मतलब स्टूडेंट के साथ अच्छा तालमेल रखने को हम रैपोर्ट बोलते हैं, ठीक है। अच्छे टीचर और स्टूडेंट के बीच तालमेल बैठ जो बैठता है उस वर्ड को हम रैपोर्ट बोलते हैं। तो C is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 62 की तरफ। Development of concept is primarily a part of, किसका पार्ट है? आ, इसका जो हमारे पास है इंटेलेक्चुअल का हो जाएगा। D is the correct answer हो जाएगा, 62 का D is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 63 की तरफ। अभी इसी पर सेम ऐसे ही क्वेश्चन आया था ऊपर, the direction of the development in the child from the centre to, देखिए ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका भी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। रिपीटेड क्वेश्चन है, एक ही साल एक ही क्वेश्चन को रिपीट कर दिया। देखिए तो बताइए, जब एक ही साल में एक क्वेश्चन को दो बार पूछ सकते हैं तो पाँच साल के क्वेश्चन में कोई नहीं पूछेंगे। इसीलिए बोलता हूँ बार बार कि पाँच साल क्वेश्चन पेपर को अच्छे से सॉल्व कर लीजिए। तो यहाँ देखिए ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है कि it is state of mind which reflection like the like and dislike of the learner. तो हालांकि उसी जैसा एक क्वेश्चन है, तो यहाँ से इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एटीट्यूड। तो किसी का एटीट्यूड, अ, मतलब डिसाइन, अ, डिफाइन करता है कि किसी वो चीज़ को लाइक करता है या फिर डिसलाइक करता है, तो उसका B is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 65 की तरफ। Teacher uses use visual aid to make learning, तो क्यों एज ऐड करता है, और मतलब, अ, क्यों टीचर जो है कि विजुअल ऐड क्यों, मतलब, अ, विजुअल ऐड उसे बोलते हैं जिसे हम ऑडियो और वीडियो, ऑडियो और वीडियो मिक्स करके जो हम, अ, बच्चों को सिखाते हैं, या फिर वीडियो दिखा दिया, ऑडियो सुना दिया, तो ऐसा क्यों, इससे हम लर्निंग क्यों सिखाते हैं? क्योंकि ये क्या होता है, इंटरेस्टिंग होता है, बच्चे जल्दी सीख जाते हैं, इंटरेस्टिंग होता है, बच्चे जल्दी सीख जाते हैं। आप किसी चीज़ के बारे में बता रहे हो, एक्सप्लेन कर रहे हो, और उससे अच्छा है कि अगर उस पर हम वीडियो दिखा दें बच्चों को तो बच्चे ज़्यादा अच्छे से गेन कर लेते हैं उस चीज़ को। तो इसका हो जाएगा सी इज़ द करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 66 की तरफ। Discipline in a class is best ensure when, तो आप किसे मानते हो कि क्लास में डिसिप्लिन है, किसे मानते हो कि क्लास में बहुत अच्छा डिसिप्लिन चल रहा है? Discipline in a class is best ensured when, तो कब होता है, जब जितने भी बच्चे हैं, जितने भी student are equally partner in the teaching learning process, मतलब इक्वली जितने भी स्टूडेंट हैं सभी इक्वली पार्टनर हो टी-, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। तो D is the correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं 67 की तरफ। Learning without burden was recommended for the first time. तो देखो लर्निंग, लर्निंग विदाउट बर्डन जो सबसे पहले लाए थे वो यशपाल कमेटी के थ्रू आया था। यशपाल कमेटी के थ्रू पहली बार आया था, अ, जो कि 1993 में आया था। सबसे पहले लर्निंग विदाउट बर्डन 1993 में आया था, ठीक है, कि बिना किसी बर्डन के लर्निंग कराया जाए। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 68 की तरफ।
Absenteeism can be tackled by, तो मतलब जो बच्चे एब्सेंट करते हैं उसको हम कैसे, उस पर कैसे हम काबू पा सकते हैं। पनिशिंग द स्टूडेंट, हम स्टूडेंट को पनिश करके, गिविंग द स्वीट, उन्हें चॉकलेट देके, या फिर कुछ और तरीके का, या फिर अपने टीचिंग से, या फिर कॉन्टैक्टिंग द पेरेंट्स, या फिर हम टीचर से, पेरेंट्स से कांटेक्ट करके। देखिए जब टीचर और इस, अ, मतलब जब टीचर और पेरेंट्स का जब कांटेक्ट होगा एक दूसरे से, तो उससे हम क्या कर सकते हैं, जो बच्चे एब्सेंट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा एब्सेंट हो रहे हैं, हम उसको हम कम कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पर, अ, कुछ कहेंगे टीचिंग के थ्रू हम अच्छा से पढ़ाएंगे, ठीक है, हम बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हैं, लेकिन बच्चे की क्या, बच्चे की घर का पोजीशन क्या है, क्या नहीं है, वो क्यों आ, नहीं आ पा रहा है, पता चला उसके घर पर बहुत सारा वर्ड, अ, काम पड़ा हुआ है, वो पहले काम कर रहा है, घर वाले काम करवा रहे हैं, देन स्कूल वो भेज रहे हैं, ठीक है। तो इससे हमें अच्छा पढ़ाने से इसमें कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। तो हम पहले ब-, पेरेंट्स से बात करेंगे, पेरेंट्स से बात करेंगे, उस कॉज जानेंगे क्यों बच्चा एब्सेंट हो रहा है, ठीक है, तब तक हम उससे सॉल्यूशन कुछ निकाल सके। तो इसका D is the correct answer हो जाएगा, D is the correct answer हो जाएगा, कॉन्टैक्टिंग द पेरेंट्स। आइए नेक्स्ट चलते हैं 69 की तरफ। The most important school related factor influencing child intelligence. तो देखो, अ, जो ट-, बच्चे के चाइल्ड, अ, मतलब जो बच्चा है उसके इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंस को हमें ग्रोथ करना है, तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, कौन-कौन से फैक्टर है। तो देखो करिकुलम, हमें अच्छा करिकुलम रखना पड़ेगा, हमें डिसिप्लिन में रखना पड़ेगा, करिकुलम एक्टिविटी करानी पड़ेगी। तो इसका मतलब ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा। जहाँ ऑल ऑफ द एबव आए, या जिस भी Teaching Aptitude में ऑल ऑफ द एबव आए, समझिए कि 99.9% जो केस में ऑल ऑफ द एबव ही आंसर होगा, क्योंकि Teaching Aptitude एक ऐसा सब्जेक्ट है, एक ऐसा टॉपिक है जिसमें, आ, सारे आंसर आपको करेक्ट लगते हैं कि ये भी ऑप्शन करेक्ट है, ये भी ऑप्शन करेक्ट है, तो दो ऑप्शन मिल गए तो तीसरा automatic all of the above हो ही जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं question number last, uh, 70, I think last this one, हाँ last question, mind mapping refer. तो इसमें क्या है, एक आपका टेक्निक है जो माइंड मैप होता है, एक टेक्निक होता है इनहेंस कंप्रीहेंशन। तो एक कंप्रीहेंशन को इनहेंस करने के लिए माइंड मैप बनाया जाता है, एक टेक्निक है, ठीक है। तो A is the correct option हो जाएगा। ऐसे ही, अ, ये हो गया, यहाँ से Teaching Aptitude या फिर टीचिंग लर्निंग बोल सकते हैं, कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम इंग्लिश की बात करेंगे, उसके बाद आपका जो, अ, सब्जेक्ट वाइज है, मैथ का अलग बनाएंगे, अ, साइंस का अलग बनाएंगे, बाकी, अ, इंग्लिश, एस एस टी सबका अलग-अलग वीडियो आएगा। तो अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जब कभी नया वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन मिलता रहे। और इसके पीडीएफ को पाने के लिए आपको ये स्कैन, आ, स्कैन कर लीजिए, इस क्यूआर कोड को डायरेक्ट आपको ग्रुप में भेज देगा, या तो आप क्या कर सकते हो, चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इजीली आप ज्वाइन हो सकते हो। और कोई डिस्कशन करना है तो डिस्क्रिप्शन ग्रुप यहाँ पर है, आप यहाँ से भी ज्वाइन होकर हम, हमसे डिस्कशन कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching.